Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो इस प्यारे से डिज़ाइन की है जो कि बहुत ही खूबसूरत है। आप इस डिज़ाइन को gents sweater, ladies sweater, babies project पे या गर्ल्स प्रोजेक्ट पे आप अप्लाई कर सकते हो। टोटल बारह सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है, यानी कि ट्वेल्व रो का ये रिपीट पैटर्न है। डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने सिक्स के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि छः फिर छः फिर छः फिर छः, इस तरह से करते करते दो फंदे हमने एच के लिए एक्स्ट्रा लेने हैं, एक यहाँ और एक यहाँ के लिए दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। बाकी सारे फंदे हमने सिक्स के मल्टीपल पे लेने हैं। ये इसका बैक साइड है, देखिए बैक साइड से भी ये बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। ये इसका फ्रंट साइड है। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिए हैं बीस फंदे, अठारह फंदे मैंने डिज़ाइन के लिए डाले हैं और दो फंदे मैंने एक्स्ट्रा डाले हैं, तो टोटल ये बीस फंदे हैं। पहली सिलाई बनाएंगे हम सीधी तरफ से। पहला फंदा एस स्टिच से सीधा उतारेंगे, इसके बाद धागा आगे कर देंगे, यहाँ से डिज़ाइन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करके चार फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब इसी को ही हम रिपीट करेंगे, एक उल्टा, चार सीधे, एक उल्टा। ठीक है, ये छह फंदे हैं, इन्हीं को ही रिपीट करना है। एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार और एक उल्टा। फिर से बनाएंगे, एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार सीधे फंदे और एक फंदा उल्टा। अब लास्ट का फंदा जो एज का फंदा है इसे बनाएंगे सीधा। तो पहली सिलाई हमने इस तरह से बनानी है। ठीक है, देखिए किनारे पे तो हमारे एक एक फंदे आते हैं उल्टे, बाकी बीच में हमारे दो दो फंदे उल्टे आते हैं। चार सीधे दो उल्टे, चार सीधे दो उल्टे बीच में आएंगे, किनारे पे हमारा एक उल्टा, एज को छोड़ के एक उल्टा। ठीक है, तो देखिए दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से आएगी। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे, यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट है। एक सीधा, धागा अपनी तरफ करके चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार उल्टे, एक सीधा। फिर से इसी को ही रिपीट करेंगे, एक सीधा, चार उल्टे, एक सीधा। ठीक है, बैक साइड से हमने इसी को रिपीट करना है इन छह फंदों को, एक सीधा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। फिर से एक सीधा, चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार उल्टे, एक सीधा। धागा अपनी तरफ करके एस स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तो दूसरी सिलाई यहाँ पे इस तरह से आएगी। तीसरी सिलाई बनाएंगे सीधी तरफ से। पहला फंदा सीधा, बिल्कुल फर्स्ट रो को ही हमने यहाँ पे रिपीट करना है, यानी कि जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगा उसे वैसे ही बनाना है। उल्टा, एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, एक उल्टा।
फिर से बनाएँगे एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करके एक उल्टा, फिर से एक उल्टा, चार सीधे, एक, दो, तीन, चार सीधे, एक उल्टा। स्टिच को सीधा बनाएँगे तो तीसरी सिलाई यहाँ पे इस तरह से आएगी। चौथी सिलाई बनाएँगे उल्टी तरफ से, फोर्थ रो रॉन्ग साइड, बिल्कुल सेकंड रो जैसा, जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं उन्हें वैसा ही बनाएँगे पूरी सिलाई। देखिए यहाँ पे मैंने चौथी सिलाई पूरी बना दी है। पांचवी सिलाई बनाएँगे सीधी तरफ से। अब पांचवी सिलाई आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ ले लेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, जो उल्टा फंदा है उसे उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे कर देंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, इन चार फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक लूप यहाँ से बनाएँगे इस तरह से। इस लूप को हम छोटा ही बनाएँगे, ज़्यादा बड़ा इसे नहीं बनाना है, ठीक है। इसके बाद इन चारों फंदों को हमने सीधा बनाना है। देखिए एक फंदा ये, एक, दो, तीन और चार। अब जो ये लूप हमने बनाया है इसे लेंगे और इन चारों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे इसे इस तरह से गिरा देंगे और एक फंदा उल्टा बनाएँगे। अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये छह फंदों का डिज़ाइन है, इसी को ही हमने पूरी सिलाई में रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, चार फंदों के बाद देखिए जो ये चार फंदे सीधे हैं, सीधे फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक लूप यहाँ से बनाएँगे इस तरह से। इसके बाद हम चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इस लूप को लेंगे और इन चारों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे ड्रॉप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, फिर से एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक लूप यहाँ से बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। इस लूप को हम छोटा ही बनाएँगे, ज़्यादा बड़ा हमने नहीं बनाना है इसे। इसके बाद चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए जो ये लूप है जो हमने ये बनाया है इसे लेंगे और इसे यहाँ पे ड्रॉप करेंगे ऐसे।
अब धागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा, एस स्टिच सीधा। तो फिफ्थ रो हम यहाँ पे इस तरह से बनानी है। सिक्स रो बैक साइड से आएगी, छठी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे, एक सीधा, चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार उल्टे, एक सीधा। इसी को ही रिपीट करेंगे फिर से, एक सीधा, चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, एक सीधा, फिर एक सीधा और चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट में एक सीधा और एस स्टिच उल्टा। तो यहाँ पे हमने छह सिलाइयाँ पूरी कर दी हैं। सेवेंथ रो राइट साइड, पहला फंदा सीधा उतारेंगे, यहाँ से अब डिजाइन स्टार्ट हो गया है। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। अब इन्हीं छह फंदों को हमने रिपीट करना है, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, पूरी सिलाई पे इसी को ही रिपीट करेंगे। दो सीधे, दो उल्टे और दो सीधे, फिर से दो सीधे, दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। एस स्टिच को भी हम सीधा ही बना देंगे। ये हमारी यहाँ पे सेवेंथ रो बन गई है, ठीक है। एट्थ रो बनाएंगे रॉन्ग साइड से, उल्टी तरफ से आठवीं सिलाई, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब इन्हीं छह फंदों को रिपीट करना है, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, ठीक है। दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, फिर से दो उल्टे, दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। इस तरह से करते करते लास्ट का फंदा भी हम उल्टा ही बनाएंगे, इसे भी उल्टा ही बनाएंगे। तो एट्थ रो यहाँ पे कंप्लीट हुई। नाइन्थ रो आएगी राइट साइड से, नौवीं सिलाई सीधी तरफ से, बिल्कुल हमने सेवेंथ रो जैसे बनाना है। दो फंदे सीधे, दो उल्टे, बीच में देखिए चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एस स्टिच को भी सीधा। तो यहाँ पे नाइन्थ रो ओवर हो गई। टेंथ रो आएगी हमारी उल्टी तरफ से, दसवीं सिलाई उल्टी तरफ से। देखिए जो फंदा हमें जैसे यहाँ पे दिखाई देगा उसे हमने वैसे ही बनाना है। देखिए उल्टे फंदे उल्टे बनाने हैं, सीधे फंदे सीधे बनाने हैं, उल्टे उल्टे सीधे, जो फंदा जैसे दिखाई दे रहा है उसे हमने वैसे ही बना के इसे पूरा करना है। टेंथ रो पूरी हुई, इलेवेंथ रो राइट साइड से बनाएंगे। अब देखिए दो फंदे हम, सॉरी सीधा एस स्टिच हम सीधा उतारेंगे। अब देखिए जो ये दो फंदे हैं इनके बाद यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक लूप यहाँ पे बनाएंगे छोटा सा। इसके बाद इन दोनों फंदों को हम सीधा बनाएंगे, एक और ये दो। अब जो ये लूप बनाया है इसे इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हमने रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब चार फंदों का हमने यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है। चार फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालनी है और एक लूप बनाएंगे छोटा सा और चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। और अब इस लूप को लेंगे और इन फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे ड्रॉप कर देंगे, ठीक है। धागा अपनी तरफ लेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। चार फंदों के बाद यहाँ पे हमने सिलाई डालनी है और एक लूप यहाँ से बनाना है ऐसे। इसके बाद चार फंदे सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार। इस लूप को लेंगे और इन चारों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे। धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए यहाँ पे भी दो फंदों का बनेगा, जैसे यहाँ पे दो फंदों का बना था वैसे ही किनारे पे इस साइड भी दो फंदों का बनेगा। दो फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालनी है और एक लूप छोटा सा बनाना है और ये दो फंदे सीधे बनाने हैं, एक और दो। अब इस लूप को लेंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे ड्रॉप करेंगे।
एस स्टिच को बनाएँगे सीधा। ये हमारी इलेवेंथ रो यहाँ पे पूरी होती है। टेंथ ट्वेल्थ रो आएगी बैक साइड से। बारहवीं सिलाई उल्टी तरफ़ से। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे। धागा अपनी तरफ़ करके ये जो चार फंदे हैं इन्हें उल्टा बनाएँगे। एक, दो, तीन और चार। सीधे फंदे सीधे बनाएँगे, यानी कि दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, चार फंदे उल्टे। एक, दो, तीन और चार। धागा पीछे, दो फंदे सीधे। धागा अपनी तरफ़, लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, तीनों को ही हमने उल्टा बनाना है। एक, दो और ये तीन। तो यहाँ पे हमारी बारह सिलाई पूरी हो गई है और डिज़ाइन हमारा बारह सिलाई का यहाँ पे डल चुका है। तो फ्रेंड्स फिर से हम यहाँ पे फ़र्स्ट रो लगाएँगे। जो हमने पहली सिलाई लगाई है यहाँ पे, वो हम यहाँ पे लगाएँगे। पहली सिलाई से और बारहवीं सिलाई तक हमने इसे रिपीट करते हुए जाना है। जैसे जैसे हम इसे ज़्यादा बुनेंगे तो देखिए ज़्यादा बनाने के बाद ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से आता है। बहुत ही खूबसूरत उभर के आने वाला डिज़ाइन है। आप इस डिज़ाइन का कुछ भी बना सकते हो, कैप पे भी आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। तो बनाइए इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो like, share and subscribe my channel. Thanks for watching friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।